और राम जन्मभूमि परिसर का आप जायजा ले रहे हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। और दीपोत्सव का हर रंग आज आपको हम दिखा रहे हैं, हर तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं। अवध में प्रभु श्री राम का आगमन एक तरफ हुआ तो वहीं दूसरी ओर अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यहां पर राम मंदिर परिसर का जायजा लेते हुए, निर्माण का जायजा लेते हुए इन तस्वीरों में साफ नजर आ रहे हैं। तो सरयू घाट पर दीपोत्सव की शुरुआत भी पीएम ही करेंगे, लेकिन उससे पहले उससे पहले यहां पर रामलला के सबसे पहले दर्शन और उसके बाद अब परिसर का जायजा ले रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। सीधी तस्वीरें आपको हम लगातार दिखा रहे हैं। सरयू तट पर भी आज लेजर शो होगा और राम की पैड़ी पर सत्रह लाख से ज्यादा दीपक जगमग होंगे जो अयोध्या की अलौकिक तस्वीर सामने लाएंगे।
नहीं।
तो ये तस्वीरें आपको हम लगातार दिखा रहे हैं। पहली तस्वीर है रामलला के दरबार की और वहीं आप देख सकते हैं एक तरफ प्रधानमंत्री पूजा अर्चना करने के बाद अब राम मंदिर परिसर का जायजा लेने के लिए पहुंचे हैं और भव्य अयोध्या की दिव्य दीपावली की हर तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं। और दीपोत्सव का हर रंग आज India News उत्तर प्रदेश उत्तराखंड के संग आप देख सकते हैं। तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं और बेहद खूबसूरत ये तस्वीरें हैं। प्रधानमंत्री का अयोध्या आगमन हो चुका है और आप देखिए यहाँ पर प्रधानमंत्री ने पहले रामलला के दर्शन पूजन किए और अब प्रधानमंत्री यहाँ पर जायजा लेने के लिए राम मंदिर परिसर में मौजूद हैं और बारीकी से यहाँ पर हर एक जानकारी लेते हुए नजर आ रहे हैं।
बिल्कुल गरिमा, अयोध्या में नरेंद्र मोदी पहुंच चुके हैं। हेलो, अयोध्या में नरेंद्र मोदी पहुंच चुके हैं और आज रामनगरी अयोध्या में जिस तरीके का वातावरण है, जिस तरीके का माहौल है, उसको देखकर साफ तौर पर नजर आ रहा है कि भगवान राम की जो अयोध्या है, जो राम की नगरी है, वो अलौकिक है। और जैसा कि उत्तर प्रदेश की योगी सरकार ने कहा भी है कि आधुनिक अयोध्या, अलौकिक अयोध्या। देखिए, भगवान राम के बारे में कहा जाता है कि त्याग दी सब ख्वाहिशें निष्काम बनने के लिए, और राम ने खोया बहुत कुछ श्री राम बनने के लिए। उन्हीं भगवान श्री राम की नगरी में नरेंद्र मोदी पहुंचकर ये जो आधुनिक और ऐतिहासिक दीपोत्सव है, जहां सत्रह लाख दिए जलाए जाएंगे, राम की नगरी जगमगा उठेगी इन दीपों से। और पूरी दुनिया, सिर्फ भारत ही नहीं, सिर्फ हिंदुस्तान ही नहीं, पूरी दुनिया और पूरी दुनिया की नजरें आज अयोध्या पर हैं। अयोध्या में जब कुछ ही देर में दीप जलेंगे तो उसकी रोशनी से पूरी दुनिया जगमगाएगी और इस रोशनी से जो तिमिर है उसकी हार होगी। भगवान राम असीमित शक्तियों वाले थे, लेकिन असीमित शक्तियों के बावजूद उन्होंने अपना जीवन सीमित होकर जिया। भगवान राम का जीवन हमें हर मायने में संदेश देता है, हमें यह सिखाता है कि एक मनुष्य का जीवन कैसा होना चाहिए। और उसी अयोध्या में आप देख रही हैं 2017 से लगातार 2017, 18, 19, 20 और अब ये जो 2022 का साल है, इसमें भी दीपोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। ये दीपोत्सव संदेश भी देता है समृद्धि का। और आप तस्वीरों में भी नजर आ रहा है उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जिस तरह से वो एक एक चीज का जायजा ले रहे हैं, एक एक चीज को समझ रहे हैं। और दूसरी तस्वीर में जैसा कि आप देख रही हैं, वो पूजन भी कर रहे हैं, शीश झुकाकर प्रणाम भी किया। भगवान राम कई मायनों में यह भी संदेश देते हैं कि मनुष्य का जीवन कैसा होना चाहिए, उसकी जीवन शैली कैसी होनी चाहिए। क्योंकि राम जब अयोध्या में थे, राम जब तक अयोध्या में रहे तब तक वो युवराज राम रहे, लेकिन राम जब जंगल गए, जब उन्होंने वनवास झेला और रावण का वध करके वापस आए, तो वो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम कहलाए। राम का जीवन हमें यही सिखाता है। राम ने अपने पूरे जीवन में वंचितों को, शोषितों को अपने साथ लिया, उनको आगे वो साथ लेकर आगे बढ़े और उन्होंने रावण का वध किया, जो उस वक्त का दुनिया का सबसे बड़ा अहंकार था। उस अहंकार को हराकर, क्योंकि दीपावली का त्योहार भी इसी वजह से मनाया जाता है। पहले हम दशहरा मनाते हैं, असत्य पर सत्य की जीत, और अब दीपावली। अयोध्या जब भगवान राम लौटे, भगवान राम, मां सीता, भरत, शत्रुघ्न, हनुमान, ये सब लोग जब अयोध्या की धरती पर आए और अयोध्या में आकर भगवान राम ने अयोध्या की।
पर पहुंचते हैं प्रधानमंत्री। और आज तो भव्य और दिव्य दीपोत्सव है, तो दीपोत्सव से पहले वो राम मंदिर निर्माण का जायजा भी लेना चाहते हैं, क्योंकि ये दीपावली बहुत ज्यादा खास है और खास तौर पर अयोध्या वासियों के लिए और खास तौर पर राम भक्तों के लिए, जिन्होंने राम भक्त को दिव्य और भव्य राम मंदिर में विराजमान होने के लिए एक बहुत लंबा सदियों तक इंतजार किया और अब जब वो इंतजार खत्म होने को है, बस कुछ क्षण हम कह सकते हैं और शेष, क्योंकि इतनी लंबी लड़ाई, इसलिए इनको सिर्फ कुछ क्षण कहना ही ठीक होगा। और अब जल्द ही रामलला जब दिव्य राम मंदिर में विराजमान होंगे, उससे पहले की ये दीपावली है और उससे पहले का ये दीपोत्सव है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बेहद खूबसूरत तस्वीरें हैं। एक तरफ प्रधानमंत्री ने सबसे पहले पूजा अर्चना की और दूसरी ओर अब जायजा लेते हुए नजर आ रहे हैं। और अब इस जायजा लेने के बाद में कार्यक्रम आगे बढ़ेगा, राज्याभिषेक, और राज्याभिषेक के बाद में होगा दीपोत्सव, जिसका इंतजार देश दुनिया में तमाम लोग कर रहे हैं। उस एक तस्वीर का इंतजार देश दुनिया में तमाम लोग कर रहे हैं, जब दीपोत्सव में एक साथ सत्रह लाख से ज्यादा दीपक रोशन होंगे और अद्भुत और अत्याधुनिक अयोध्या की अलौकिक तस्वीर निकलकर सामने आएगी।
देखिए, भगवान के साथ जब भक्त का रिश्ता जुड़ता है तो बाकी लोगों के साथ तो भगवान के साथ जब भक्त का रिश्ता होता है वो संभावना का होता है, लेकिन भगवान राम के साथ जब वो रिश्ता होता है तो वो भावना का रिश्ता होता है। जब राम की बात हम करते हैं और सामने इतने अद्भुत नज़ारे हैं, इतने अलौकिक नज़ारे हैं, तो देश के एक जाने माने कवि हैं अमन अक्षर, उन्होंने राम को लेकर जो वर्णन किया, राम को लेकर जो बात की, वो भी अलौकिक है। उन्होंने कहा कि सारा जग है प्रेरणा, प्रभाव सिर्फ राम है, भाव सूचियां बहुत हैं पर भाव सिर्फ राम है। राम हमारे लिए सिर्फ आराध्य नहीं है, राम हमारे लिए सिर्फ पूज्य नहीं है। राम हिंदू जनमानस में, सनातन धर्म में राम प्रेरणा है और राम हर उस इंसान के लिए प्रेरणा है जो अपने देश के बारे में सोचता है, जो अपने जिले के बारे में सोचता है और अपने से पहले जो अपने लोगों के बारे में सोचता है।
कहा जाता है कि दूसरे को मार करके खा लेना ये विकृति होती है, मैं अपना खाऊं वो अपना खाए ये प्रकृति होती है, लेकिन दूसरा खा सके इसकी चिंता करके मैं खाऊं ये संस्कृति होती है। और इसी संस्कृति को, इसी संस्कार को भगवान राम ने पूरी दुनिया को बताया। भगवान राम के पास क्या नहीं था? इतना बड़ा राजपाट, नौकर चाकर, दरबार, सब कुछ था, पूरा जीवन था, लेकिन अपने पिता के एक आदेश पर राम वनवास चले गए। और वनवास पर भी गए तो वो चाहते तो दूसरे जो राज के राजा थे उनसे मदद मांग सकते थे, लेकिन राम पैदल चले। राम पैदल चलते चलते उन्होंने पूरा वनवास किया। राम चाहते तो जहां पर उन्होंने अपना वनवास किया था, जहां पर वो रहते थे, उसके पास ही उनकी, उनका ननिहाल था। वो चाहते तो वहां से मदद ले लेते रावण से युद्ध करने के लिए, लेकिन उन्होंने वंचितों की मदद ली, शोषितों की मदद ली। उन्होंने सुग्रीव को साथ लिया, उन्होंने हनुमान को साथ लिया, उन्होंने केवट को साथ लिया। राम का पूरा जीवन ये संदेश देता है कि राम ने किस तरह से समाज के पिछड़े तबके को साथ लेकर उनके साथ चलकर लंकाधिपति को हराया। आप चाहे राम सेतु की बात ले लीजिए, राम इतनी शक्तियों से धनी थे, इतनी शक्तियां उनके पास थी, वो कुछ भी कर सकते थे, लेकिन उन्होंने निवेदन किया, भगवान शंकर की आराधना की और उन्होंने ये निवेदन किया कि समुद्र, समुद्र देव उन्हें रास्ता दें। और जब रास्ता नहीं मिला तब राम ने अपना जो उनके क्रोध का एक अवतार था वो दिखाया, और उसके बाद उनके साथ की जो सेना थी, जो वानर सेना थी, उसने पुल का निर्माण किया और राम अयोध्या पहुं-, लंका पहुंचते हैं, वहां पर रावण का वध करते हैं। राम का जीवन हमको यही सिखाता है। और मैं जिसकी बात कर रहा था उसमें भी इस बात का जिक्र है कि कामनाएं त्याग पुण्य काम की तलाश में, राजपाट त्याग पुण्य काम की तलाश में, तीर्थ खुद भटक रहे थे धाम की तलाश में। राम अपने आप में एक धाम है। राम के पास संपूर्ण शक्तियां थी, सब कुछ था, लेकिन राम के जीवन ने हमें यह संस्कार दिया, हमें यह संस्कृति दी कि हम सीखें और ये समझें कि हमारी संस्कृति, हमारी धरोहर क्या-क्या हो सकती है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो देखिए, बिल्कुल ठीक कहा आपने चंद्रकांत, और तस्वीरें हम देख पा रहे हैं, लगातार सीधी तस्वीरें सामने आ रही हैं। एक तरफ जायजा ले रहे हैं प्रधानमंत्री और दूसरी ओर प्रधानमंत्री की अब से कुछ देर पहले की तस्वीरें हैं। और देखिए, राम के अगर व्यक्तित्व की जो आपने कहा कि राम हो पाना इतना आसान नहीं है, श्री राम से श्री राम जिस तरह से वो बने वो बहुत कठिन था। राम असीमित शक्तियों के स्वामी थे, लेकिन बावजूद उसके उन्होंने सीमित संसाधनों में अपना जीवन यापन किया और साथ ही साथ इस दुनिया को लाखों करोड़ों ऐसी वजह दी जो श्री राम को लोग मानते हैं। तो यही वजह है कि आज श्री राम के भक्त हैं और श्री राम के भक्त जो है वो किस तरह से उनके प्रति मन में भाव रखते हैं वो तो हम देखते ही हैं। लेकिन अयोध्या की बात की जाए तो अयोध्या का कण कण, अयोध्या का हर एक व्यक्ति इस बात को लेकर गौरवान्वित होता है कि राम रतन अयोध्या ने पाया है। पूरी दुनिया के हैं, पूरे देश के हैं राम, लेकिन क्योंकि अयोध्या में जन्मे इसलिए अयोध्यावासी गौरवान्वित होते हैं। और आज उसी अयोध्या में दीपोत्सव हो रहा है और उसी अयोध्या में ये तस्वीरें सामने आ रही हैं जब प्रधानमंत्री पहुंचे हुए हैं।
देखिए, भगवान राम जब वनवास पर गए, आज समाज में भगवान राम को लेकर तमाम भ्रांतियाँ हैं। लोग कहते हैं भगवान राम ने माँ सीता का त्याग कर दिया, भगवान राम ने उनकी अग्नि परीक्षा ली। लेकिन मैं आपको सिर्फ एक छंद बताता हूं, एक दोहा बताता हूं। जब भगवान राम माँ सीता और लखनलाल के साथ वनवास के लिए पैदल चलते हुए जा रहे थे, तब वहां पर एक दोहा आता है कि पुरते निकसी रघुबीर बधु, धर धीर दये मग में डग द्वय, झलकी भरी बाल कनी जलकी, पुट सूख गए मधुराधर वय, फिर बूझत है चलनो अब केतिक, पर्ण कुटी करिहो के तो है, तिय की लखी धातुरता पिय की, अखियाँ अति चारु चली जल चुए। भगवान राम के बारे में तमाम जो भ्रांतियाँ हैं उनका जवाब इस दोहे में है। जब मां सीता चल रही थी भगवान राम के साथ, तो मां सीता क्योंकि राजकुमारी थी, जनक के दरबार की बिटिया थी, दुलारी थी, जब सीता माता आगे बढ़ी अपने नंगे पांवों से तो उनके माथे पर पसीना आ गया और उनके होंठ सूखने लगे। मां सीता ने भगवान राम से पूछा कि अभी अभी हमें कितनी दूर और पैदल चलना है, क्योंकि मां सीता पूरी तरह थक चुकी थी। इतना सुनते ही भगवान राम की आँखों में आँसू आ गए। ये बताता है कि मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम कितने संवेदनशील थे। उनके अंदर संवेदनाओं का जो ज्वार था, संवेदनाओं की जो प्रबलता थी, वो भी अमूमन देखने को मिल जाती थी। भगवान राम ने जो कुछ भी किया, भगवान राम ने अपने जीवन में जो भी किया, वो हर किसी के लिए एक उदाहरण है, हर किसी के लिए प्रेरणा है। और जैसा कि आप तस्वीरें देख रही हैं, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के योगी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, दोनों के बीच संवाद चल रहा है। आज अयोध्या पूरी तरह से राममय है गरिमा, और यहाँ का जो नजारा है, वो जो दिव्यता है, जो अलौकिकता है, जो भव्यता है, वो आज अपने घरों में बैठा हुआ हर इंसान इस भावना को समझ रहा होगा। इस नजारे को देखकर हर कोई अपने आप को भगवान राम से जोड़ रहा होगा। दिवाली का मौका है, लोगों के घरों में तैयारियाँ चल रही हैं, दीप घरों में जलाए जा रहे हैं, और ये इतना खास मौका, इतना अद्भुत नजारा शायद इससे पहले किसी के लिए भी, हर किसी के लिए अकल्पनीय रहा होगा। लेकिन आज उत्तर प्रदेश की योगी सरकार, देश की नरेंद्र मोदी की सरकार, दोनों ने इस मौके को संभव कर दिया है। आपके सामने ये ये नज़ारे हैं जिसमें आप देखिए देश के प्रधानमंत्री के मस्तक पर तिलक हो रहा है और दूसरी तस्वीर जिसमें वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के साथ संवाद कर रहे हैं। यकीनन चर्चा इसी बात पर कि किस तरह अयोध्या को और आधुनिक बनाया जाए, अयोध्या को किस तरह और अलौकिक बनाया जाए। पूरी अयोध्या आज सजी हुई है, तकरीबन पंद्रह द्वार बनाए गए हैं और सत्रह लाख दीपों से आज रामनगरी जगमगा उठेगी। आप सोचिए शाम का जो नजारा होगा, जिस समय दीप जलेंगे, जिस समय लेजर शो चल रहा होगा, जिस समय आतिशबाजियाँ चल रही होंगी, यकीनन ऐसा नजारा होगा जैसे एक बार फिर भगवान राम का पुनरागमन अयोध्या की धरती पर हो रहा है और अयोध्या के रहने वाले लोग भी इस नज़ारे को महसूस कर रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल, तो देखिए त्रेता युग में ये तस्वीरें ज़रूर ऐसा ही कुछ माहौल रहा होगा, लेकिन अब इस युग में भी इन तस्वीरों को दोहराया जा रहा है। और देखिए आपने कहा ना कि अभी चाहे प्रधानमंत्री मोदी हो या फिर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, जब देश का शासन तंत्र, शीर्ष नेतृत्व उस राह पर चलने लगे जिस राह पर राम चले थे, जिस राह पर राम राज्य आया था, तो ये कह पाना कुछ कठिन या नामुमकिन नहीं है कि इस देश में, इस प्रदेश में राम राज्य आएगा। और राम राज्य की बात यही सरकार है जिसने की थी और राम राज्य के पथ पर ही हम कह सकते हैं, राम के पथ पर हमें ये दोनों शीर्ष नेतृत्व नजर आ रहे हैं, चाहे प्रधानमंत्री मोदी हो या मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। राम मंदिर का निर्माण हो रहा है, राम भक्तों ने इस दृश्य को देख पाने के लिए सदियों का इंतजार किया, सालों का इंतजार किया, तब जाकर ये नजारा आया है जब अब रामलला एक भव्य और दिव्य राम मंदिर में विराजेंगे। उससे पहले का ये दीपोत्सव है, उससे पहले की ये दीपावली है, तो इसका अलौकिक होना, अद्भुत और अविश्वसनीय होना बिल्कुल लाजमी है। और रही बात राम के अगर व्यक्तित्व की हम करें तो मुझे लगता है उस पर, उस, उस पथ पर देख पाना, उस पथ की ओर अगर इतना ही कोई व्यक्ति कर ले तो वो अपने आप में बहुत बड़ा चीज़ हो जाती है, बहुत बड़ी चीज़ हो जाती है। तो देखिए तस्वीरें सीधे तौर पर सामने आ रही हैं लगातार। एक तरफ जैसे जैसे दिन ढल रहा है, अब इंतजार लोगों को उस दीपोत्सव कार्यक्रम का है जब सत्रह लाख दिए एक साथ जगमग होंगे और अयोध्या रोशन होगी, जगमग होगी और अयोध्या पूरी तरह से अलौकिक और अद्भुत नजर आएगी। देखिए अगर अभी हम आधुनिक अयोध्या की बात कर रहे हैं तो अयोध्या की आधुनिकता लगातार बढ़ती जा रही है, क्योंकि जिस तरह से उसमें पर्यटन को बढ़ावा दिया जा रहा है। अभी कुछ दिन पहले लता मंगेशकर चौक हुई, जहां पर एक इतनी सुंदर भव्य और दिव्य वीणा का निर्माण किया गया, वहां पर वीणा लगाई गई, उस चौराहे को ठीक लता मंगेशकर चौक का नाम दिया गया। तो वहां पर जो संगीत प्रेमी हैं अब वो भी पहुंचते हैं। और अयोध्या में चाहे गीत हो, संगीत हो या भक्ति हो, सबका संगम है अयोध्या, क्योंकि श्री राम की नगरी है और इसका अलौकिक होना लाजमी है। और आज जो तस्वीरें सामने आई हैं यहाँ पर हम देख सकते हैं, अभी हमने देखा था आपसे कुछ देर पहले जब एक काल्पनिक जो रामलला का दरबार है वो जब पधारा, जो हमने देखा छवि के रूप में था, उसका भी जब राम रथ खींचते हुए मुख्यमंत्री योगी नजर आए, वो तस्वीर भी अपने आप में बहुत कुछ कह रही थी कि किस तरह से उत्तर प्रदेश सरकार भी रामलला के राह पर चल रही है और किस तरह से रामलला को अपना आदर्श मानते हुए आगे बढ़ रही है। और यही तस्वीरें हम लगातार दिखा रहे हैं। देखिए जायजा लेकर वापस आते हुए प्रधानमंत्री यहाँ पर नजर आ रहे हैं। दो तस्वीरें लगातार आपको हम दिखा रहे हैं। और राम मंदिर निर्माण की शुरुआत हो चुकी है, बस इंतजार है उस समय का, उस दिन का जब एक बार फिर से राम मंदिर में पहुंचेंगे प्रधानमंत्री और रामलला यहाँ पर विराजमान होंगे। बताया जाता है दिव्य और भव्य मंदिर होगा, उसका इंतजार तो है ही, लेकिन अब जब उससे पहले का ये दीपोत्सव है, उससे पहले की ये दीपावली है, दीपावली का पर्व देश दुनिया में आज मनाया जाने लगा है। और क्योंकि जब श्री राम वापस अयोध्या आए थे तब से इस पर्व की शुरुआत हुई थी, इस पर्व को मनाया जाता है और उसी मौके पर आज प्रधानमंत्री यहाँ पर मौजूद है। देश दुनिया से अलग-अलग लोग यहाँ पर पहुंचे हुए हैं इस भव्य नज़ारे को अपनी आंखों में एक बार कैद करने के लिए, क्योंकि वाकई में आप सोच सकते हैं, कल्पना कर सकते हैं उस दृश्य की जब राम की पैड़ी पर एक साथ सत्रह लाख से ज्यादा दीपक जगमग होंगे और राम की नगरी अयोध्या को अलौकिक, अद्भुत और अविश्वसनीय बना देंगे। बस वो नज़ारा है, उसका इंतजार है और लेजर शो होगा जिससे रंगारंग अयोध्या, रंगी और सजी और धजी अयोध्या नजर आएगी। चंद्रकांत,
बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। और आप अभी जिस रामराज की बात कर रही थी और आपके सामने इस वक्त जो नज़ारे हैं, आप देख सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं। जिस रामराज की आपने बात की, जिस रामराज की आप चर्चा कर रही थी, रामराज हमें यही सिखाता है कि जब लोकतंत्र होता है तो वही रामराज होता है। और देखिए, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों में मंदिर का ये स्वरूप उन्हें भेंट किया जा रहा है और इस स्वरूप को देखकर प्रधानमंत्री अब आगे के कार्यक्रम की ओर बढ़ते हुए, मैं जहां पर था मैं वहीं पर वापस आता हूं। राम की बात हम कर रहे थे, रामराज की बात कर रहे थे। इसी लखनऊ के एक शायर थे शमशी मीनाई। लोग अक्सर देश को बांटने की कोशिश करते होंगे, लेकिन शमशी मीनाई ने भी कहा था कि मैं राम पर लिखूं मेरी हिम्मत नहीं है कुछ, मैं राम पर लिखूं मेरी हिम्मत नहीं है कुछ, तुलसी ने वाल्मीकि ने छोड़ा नहीं है कुछ। हर आदमी ये सोचे जो होशो हवास है वो राम से करीब है या रावण के पास है। और लोगों को राम से जो मोहब्बत है आजकल, पूजा नहीं अमल की जरूरत है आजकल। तो राम सिर्फ पूजा के लिए नहीं बने हैं, राम सिर्फ पूजन के लिए नहीं है कि राम की आप आराधना कर लें। राम एक संस्कार है जिसको आपको अपने जीवन में उतारना पड़ेगा। राम से आपको सीखना पड़ेगा और आप राम से यह भी सीख सकते हैं कि एक बेटे को कैसा होना चाहिए। राम एक आदर्श बेटे होने के साथ साथ एक आदर्श भाई भी हैं, राम एक आदर्श पति भी हैं और राम एक आदर्श जीवन है। आप राम का बचपना देखिए या राम या राम की जवानी देखिए या राम की आगे की अवस्था देखिए, वो सब कुछ हमें सिखाता है कि हम राम से क्या-क्या सीख सकते हैं। और अब ये जो तस्वीरें आप देख रही हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लोगों से संवाद कर रहे हैं और ये तीन नज़ारे आपकी स्क्रीन पर, जिसमें नरेंद्र मोदी पूजा करते हुए, लोगों से संवाद करते हुए, और एक और तस्वीर आपके सामने है। हम जिस मुद्दे पर बात कर रहे हैं, आज अयोध्या में दीपोत्सव का जो भव्य आयोजन है, क्या दीपोत्सव के इस आयोजन में सिर्फ इतना सा आयोजन है कि दीप जल जाएंगे? ऐसा नहीं है। ये दीपोत्सव का आयोजन कई तरह के संदेश देता है। ये संदेश देता है एकजुटता के, ये संदेश देता है किस तरीके से संगठित होकर लोग एक अच्छे कार्यक्रम को निभा सकते हैं, कर सकते हैं। और ये सबसे बड़ी बात जो हमें सिखाता है वो ये सिखाता है कि हमें राम के जीवन को, राम के संस्कारों को, राम के आदर्शों को अपने जीवन में उतारने की कोशिश जरूर करनी चाहिए। यकीनन राम का जीवन मुश्किलों से भरा है। राम हो जाना आसान नहीं हो जाता है। मैंने आपसे पहले भी कहा कि राम बनने के लिए बहुत कुछ त्यागना पड़ता है। राम ने अपने जीवन में जो जो खोया, राम ने अपने जीवन में जितना धैर्य रखा, आज इतना धैर्य शायद ना मेरे अंदर होगा, ना आपके अंदर और ना ही किसी के अंदर होगा। राम से हमें यही सीखने की जरूरत है। राम हमें सिखाते हैं कि अनुशासन कैसा होता है। राम हमें सिखाते हैं कि धैर्य कैसा होता है। राम हमें यह बताते हैं कि साधना कैसी हो सकती है, तप कैसा हो सकता है। आप देखिए, लोगों से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बात कर रहे हैं और वो यकीनन कुछ ऐसी बातें हो रही होंगी, कुछ ऐसी बातें हो रही होंगी जिस पर प्रधानमंत्री मोदी अपना पक्ष रख रहे होंगे, लोग उन्हें सुन रहे हैं। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का यहाँ आना यही अपने आप में बेहद खास है। अयोध्या से उनका लगाव है, उनका बड़ा रिश्ता है। वो आपको याद होगा शिलान्यास का कार्यक्रम था राम मंदिर का, नरेंद्र मोदी उसमें आए थे। भगवान राम के दरबार में नरेंद्र मोदी ने दंडवत प्रणाम किया था, उसके बाद आगे शिलान्यास पूजन का कार्यक्रम हुआ था। तो ये आज जो, जिसको मैं कह सकता हूं कि ये विहंगम नज़ारा है, ये अद्भुत नज़ारा है। आने वाली पीढ़ियां जब इन नज़ारों को, अब तो इंटरनेट की दुनिया है, सोशल मीडिया की दुनिया है, आगे आने वाली जो पीढ़ियां होंगी, जो 10 साल बाद, 20 साल बाद भी इस नज़ारे को देखेंगी, तो इसकी जो अलौकिकता है, जो इसकी छटा है, वो देखते ही बन रही है। हम और आप आज टीवी स्क्रीन पर बैठकर इसे देख रहे हैं, लेकिन आप सोचिए कि वहां पर जो लोग मौजूद होंगे, जो इस कार्यक्रम के गवाह बन रहे हैं, वो इस विहंगम नज़ारे को देखकर यकीनन भाव विभोर होंगे। यकीनन एक आह्लादित जो भावना होती है वो उनको दिख रही होगी। और अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आगे की तरफ बढ़ते हुए अपने काफिले की तरफ, आगे का जो कार्यक्रम है उन्हें जाना है, राम की पैड़ी तक भी पहुंचना है, जहां पर दीप जलने हैं वहां भी जाना है। भगवान जो, भगवान राम की जो नगरी है अयोध्या, यहाँ पर जिस तरह के नज़ारे हैं हमको और आपको देखने को मिल रहे हैं, ऐसा शायद बहुत पहले नहीं सोचा गया होगा। क्योंकि राम मंदिर को लेकर जो आंदोलन हुआ, फिर राम मंदिर को लेकर जो फैसला हुआ, हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में राम आस्था के केंद्र हैं, राम विश्वास के केंद्र हैं, राम भरोसे के प्रतीक हैं। राम से कितनी चीजें जुड़ी हुई हैं। लोगों में आपस में जो संवाद होता है उसमें भी राम आते हैं। गांव में आप आज भी चले जाइए, नमस्कार और प्रणाम तो बाद की बात है, आज भी लोगों के बीच में राम राम होता है। तो राम इस तरह से हमारी और आपकी जिंदगी में, हमारे और आपके संस्कारों में घुले हैं, मिले हैं, रचे बसे हैं। राम हमारे लिए, मैं फिर उसी बात पर आता हूं कि राम हमारे लिए सिर्फ भगवान नहीं है, राम हमारे लिए मर्यादा पुरुषोत्तम है, राम हमारे लिए संस्कार हैं, राम हमारे लिए एक जीवन शैली है।
और ये दो तस्वीरें आपके सामने स्क्रीन पर, एक तरफ रामलला का दरबार और दूसरी तरफ भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आज जो वर्ल्ड रिकॉर्ड वाली ये दिवाली है, जो अयोध्या की अद्भुत अलौकिक दिवाली है, इसे देखकर, इस नज़ारे को देखकर हर कोई अपने मन में ये सोच रहा होगा कि ये नज़ारा आज उनके आंखों से होकर उनके दिलों तक उतरेगा और ये हमेशा हमेशा के लिए कैद हो जाएगा। आपके सामने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अयोध्या में हैं और गरिमा, हर कोई इस नज़ारे को महसूस कर रहा है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, आज जो प्रधानमंत्री का यहाँ कार्यक्रम है उसके मुताबिक जो कार्यक्रम आगे बढ़ रहा है अयोध्या में।